अगर मात्र 10 से 20 रुपए के अंदर आप एक महीने जितनी चलने वाली ये चटपटी सी टेस्टी क्रंची नमकीन अगर घर पर बना लो तो इससे बढ़िया बात हो ही क्या सकती है। तो इसे बनाने के लिए आपको कुछ भी ज़्यादा सामान नहीं चाहिए, बहुत कम सामान में ये बन जाती है। एक चम्मच घी ले लो सबसे पहले फ्राई पैन में, घी नहीं है तो तेल भी ले सकते हो। उसके बाद इसमें डालो थोड़ी सी हल्दी, उसे अच्छे से मिक्स कर लो। उसके बाद इसमें डालो थोड़ी सी लाल मिर्च, ठीक है। लाल मिर्च को भी अच्छे से डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर दो। उसके बाद इसमें डालो 10 से 15 कड़ी पत्ते और उन्हें भी अच्छे से मिक्स कर लो। थोड़ी देर इन सब चीज़ों को धीमे धीमे आंच पर रोस्ट करने के बाद अब टाइम है इसमें मुरमुरे डालने का, क्योंकि जो मेन इंग्रेडिएंट है वो मुरमुरे हैं, क्योंकि जो हमारी नमकीन है वो murmure namkeen है और वो भी ऐसी नमकीन जिसे खाने के बाद कोई पहचान ही नहीं सकता कि, कि ये घर पर ही बनाई गई है, ना कि बाज़ार से लाई गई है। उसके बाद हमें सबसे पहले जो ये मुरमुरे हैं इन्हें अच्छे से रोस्ट करना, यानी धीमे धीमी आंच पर इन्हें भूनना है ताकि ये क्रंची हो जाए। और जब ये क्रंची हो जाए तो आप कोई भी एक मुरमुरा उठाना, उसे उंगली से दबाना और देखना कि ये क्रंची हो चुके हैं या नहीं। और जब आपको लगे कि हाँ ऐसा हो चुका है तो उसके बाद आपको फ्लेम कर देनी है बंद। और हाँ, एक बात याद रखना, जब भी आप ये काम कर रहे हो तो गैस की जो आंच है वो धीमी होनी चाहिए। उसके बाद हम इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार जितना आप चाहें। उसके बाद मैंने डाला था इसमें आमचूर पाउडर, जिसमें से थोड़ा सा खट्टा फ्लेवर आएगा। उसके बाद मैंने इसमें डाला था मैगी मसाला। उसके बाद मैंने इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया। कोई और मसाले डालना चाहो तो वो भी डाल सकते हो। उसके बाद मैंने इसमें डाली थी दो प्रकार की मूंगफलियाँ, एक तो जो बेसन में कोट की हुई आती है वो वाली और एक नॉर्मल मूंगफली की गिरी। उसके बाद मैंने इन्हें भी अच्छे से मिक्स कर दिया। फिर मैंने डाली इसमें आलू भुजिया, इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। उसके बाद ये सारे सामानों को अच्छे से मिक्स कर दो और अच्छे से मिक्स करने के बाद आपकी जो नमकीन है जो कि घर पर ही बनाई है वो तैयार है। इसे आप जितने दिन तक चाहे उतने दिन तक स्टोर कर सकते हैं, ख़राब होने वाला तो कोई चांस ही नहीं है। और हाँ, जिसे भी खिलाओगे ये तो वो कहेगा कि कौन से दुकान पर से ख़रीद के लाए, लेकिन आप उन्हें क्या पता कि ये किसी दुकान से नहीं, ये घर पर ही बनाई गई है और वो भी आपके हाथों से बनाई गई। जब भी चाय पीने का मन करे एक कटोरी में खा लो और फट से खा लो। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कर देना, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट सेक्शन में लिखना बिल्कुल मत भूलना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। सो गाइस, वीडियो को ज़रूर से लाइक कर देना क्योंकि आपकी एक लाइक से ना बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और हम वीडियो बनाने में मेहनत भी बहुत करते हैं। देखो आपको पता है कि वीडियो बनाने में बहुत मेहनत होती है। सो प्लीज़ गाइस एक लाइक और चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट सेक्शन में लिख भेजना जो भी आपकी दिली तमन्ना हो इस रेसिपी की।